सबसे पहले दोस्तों स्कूबर में आपका स्वागत है। आज हम स्वागत करते हैं गुजराल भैया का और उनके साथ है उनका नया इंपोर्ट फ्रेडी। गुजराल भैया क्या हाल है आपका?
बहुत बढ़िया जी, आप बताइए।
गुजराल भैया छोटे से पॉइंट है मेरे, आप क्लियर करेंगे थोड़ा सा?
हाँ जी, पूछिए, ज़रूर पूछिए।
सबसे पहला कि हमने जब नया ओनर होता है तो उसको पप्पी कैसे चूज़ करना चाहिए?
देखिए, सबसे पहले पपी चूज़ करने का सबसे अच्छा तरीका है जी, पहले आप मार्केट में अच्छे ब्रीडर्स की लिस्ट बनाइए। आप पहले सबसे पहले अपनी एक चॉइस देखिए कि आपको किस टाइप का पपी चाहिए, क्योंकि दो तीन तरह की टाइप मार्केट में चल रही है, कस्टमर के हिसाब से हर तरह की टाइप अवेलेबल है। आपकी क्या चॉइस है, उस चॉइस के हिसाब से आप अपनी एक टाइप के ब्रीडर्स की लिस्ट बनाइए, फिर उन ब्रीडर से आप कांटेक्ट कीजिए, उनसे आप पूछिए कि लिटर अवेलेबल हैं नहीं हैं। और सबसे बड़ी बात यह है, अगर वो ब्रीडर आपको ऑफ़र करते हैं कि है, सबसे अच्छा तो यही रहेगा जी आप उनके पास जाइए, लाइव पपी देखिए, देख के पसंद कीजिए, फिर लीजिए। बाकी अगर मजबूरी है, नहीं जाना, नहीं जा पा रहे आप, तो सब कुछ ठीक है, बट विश्वास भी एक चीज़ होती है, अपने ब्रीडर पे विश्वास कीजिए। अच्छे ब्रीडर्स भी हैं, बुरे भी हैं मार्केट में, अच्छे ब्रीडर का विश्वास कीजिए, अच्छा पपी चूज़ कीजिए। चूज़ करने का जो तरीका है वो आप देखिए, लिटर में सबसे हेल्दी बच्चा कौन है, सबसे अच्छे तरीके से फीड के लिए कौन सा पपी रिस्पॉन्स कर रहा है, कौन सा पपी है जो ज़्यादा खड़के की आवाज़ से डर नहीं रहा, जो लिटर में सबसे हेल्दी बच्चा है, जो सबसे ज़्यादा प्लेफुल है, जो अपने मदर के साथ सबसे अच्छा सोशलाइज हो चुका है बच्चा। और सबसे बड़ी बात यह है, जो बच्चा ऊंची आवाज़ से डर नहीं रहा, कम डर रहा है, क्योंकि जो डर रहा है बच्चा बड़ा होके उसी का टेम्परामेंट ख़राब होता है। डरने वाला बच्चा हमेशा बड़ा होके काटता है, क्योंकि डॉग हमेशा डर के ही काटता है। जो प्लेफुल है, जिसका नेचर अच्छा है, हेल्दी वेल्दी है, आप वो पपी चूज़ कीजिए।
ठीक है भैया, ये तो चलो पॉइंट हो गया, हम चूज़ कैसे कर सकते हैं, हम ब्लड लाइन कैसे चूज़ करें, how to choose blood lines.
ये सबसे मेन इशू है जी ब्लड लाइंस का, क्योंकि हमारे इंडिया में इंडिया में क्या है जी, इस टाइम ऑल ओवर वर्ल्ड में दो तरह की ब्लड लाइन ही चल रही हैं। एक ब्लड लाइन है, अब मैं नाम नहीं लेना चाहता किसी का कि क्यों किसी को बदनाम करना, वो बड़ी heavy body type, heavy wrinkle type blood line है। एक है प्रॉपर टाइप के डॉग्स जो अच्छी ब्लड लाइन से हैं, जो वर्किंग लाइन से हैं, तो एक वो ब्लड लाइन है। आप अपनी चॉइस देखिए। देखिए, डॉग रखने का हर बंदे का अलग मोटिव होता है। किसी को, कई लोग रखते हैं अपने घर में डॉग सिर्फ एक शो पीस की तरह, कई लोग रखते हैं घर में एक गार्ड डॉग, कई लोग जो होते हैं उनको चाहिए प्रॉपर वर्किंग डॉग, उनको उससे ब्रीड से जिस चीज़ के लिए ब्रीड बनी है उनको उस उस ब्रीड से वैसा वर्कआउट करवाना है। आप देखिए कि आपकी चॉइस क्या है, जैसी चॉइस है वैसे ब्रीडर मार्केट में अवेलेबल हैं। कुछ लोग पैसे के लिए काम कर रहे हैं, कुछ लोग ब्रीड के लिए काम कर रहे हैं। आप अपनी चॉइस देखिए।
भैया चलो आपने तो नाम नहीं लिया उस ब्लड लाइन का, हम तो ले सकते हैं। डिमिटोर और आपके डॉग में, फ्रेडी में डिफरेंस क्या है?
डिफरेंस तो सामने से ही है जी।
नहीं, कस्टमर को पता तो तभी लगेगा ना जब डिफरेंस समझाओगे आप।
डिफरेंस देखिए आप, अब मैं चलो अपने डॉग की एग्जांपल आपको सामने से दे देता हूँ। आप इसकी स्किन देखिए कितनी टाइट है, इसका कोट कंडीशन देखिए, इसका टेम्परामेंट देखिए, इसका हेड प्रोफाइल देखिए। बड़ा होने के साथ आपको कहीं से ये नहीं लगेगा कि ये पग की तरह इसका हेड है। लोगों में एक बहुत ज़्यादा मिसकंसेप्शन ये है कि बड़े हेड सिर्फ टिमिड टॉर की ब्लड लाइन में ही मिलते हैं। कई ऐसी ब्लड लाइन्स और हैं, कई ऐसे कैनल्स इंडिया में, इंडिया में क्या पूरे अब्रॉड में हैं, पूरे यूरोप में भी ऐसे कैनल्स हैं जिनके पास प्रॉपर ब्लड लाइन के साथ साथ बहुत बड़े बड़े हेड भी हैं। तो टिमिड टॉर में और इन ब्लड लाइन में फ़र्क यह देखें, अब ये कुत्ता है तीन साल का होने वाला है। अब तीन साल की एज में ये कुत्ता ऐसा यंग दिख रहा है, ऐसे लग रहा है कि ये साल डेढ़ साल का ही है। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि एक वर्किंग लाइन से है, ये एक प्रॉपर वर्किंग लाइन से है। ये जितना मैच्योर होता जाएगा इसका कॉन्फिडेंस और बड़ा होता जाएगा। उससे क्या होगा कि ये जब अपनी मैच्योरिटी की एज में पहुंचेगा ये और ब्यूटीफुल लगेगा। अब टिमिड टॉर के डॉग्स क्या होते हैं जी, वो जो डॉग्स हैं वो सात आठ महीने की एज में, दस महीने की एज में वो कुत्ते फुल मैच्योर कर जाते हैं। उनके बॉडी बड़ी हैवी हो जाती है, टांगें इतनी मोटी मोटी हो जाती हैं, हेड बड़ा हो जाता है, मजल शॉर्ट हो जाता है। उससे क्या होता है उनकी, अब लोगों को ये रहता है कि ये जितना बड़ा होता जाएगा एज के हिसाब से उतना ही और मैच्योर होता जाएगा। अब मैच्योरिटी की एक लिमिट भी होती है। अब आठ दस महीने की एज तक वो जो मैच्योर कर गए वो कर गए बस, उसके बाद फिर वो कुत्ते मैच्योर नहीं करते। फिर वो दस महीने की एज में उनके बिगड़ने की उम्र स्टार्ट हो जाती है, फिर उनकी बॉडी बिगड़ती जाती है, क्योंकि जितना हैवी होता जाएगा उतना उसका जो मूवमेंट का है, बॉडी की मूवमेंट वो कम होती जाएगी और फिर उनकी बाइट ख़राब हो जाती है, उनको सांस लेने में दिक्कत आती है। अब मैं कुछ ऐसे कुत्तों का नाम तो नहीं लेना चाहता क्योंकि वो चलो सारे अपने भाई हैं, ब्रीडर्स हैं, अपने यार दोस्त हैं, बट उन्होंने टिमिड टॉर से कुत्ते मंगवाए, उनकी ब्लड लाइन के कुत्ते थे और वो एक्सट्रीम टाइप के डॉग थे जैसे टिमिड टॉर के होते हैं, बहुत हैवी बॉडी, बहुत हैवी हेड। उन कुत्तों की एज क्या थी, वो कुत्ते दो साल के ऊपर कोई भी कुत्ता उनमें से नहीं निकला। और वो सारे कुत्ते मोस्टली तीन चार एग्जाम्पल्स तो बड़ी बड़ी हैं, मैं नाम नहीं लूँगा बट सभी समझ जाएंगे मैं किन के बारे में बोल रहा हूँ, वो हार्ट अटैक से ही मरे हैं। अब दो साल की एज में एक यंग, अभी तो यंग भी नहीं होता rottweiler, तीन साल तक तो वो पूरा पूरा मैच्योर होता है। दो साल की एज में एक यंग डॉग हार्ट अटैक से मर रहा है और वो भी एक वर्किंग डॉग, क्या आप उस चीज़ को जस्टिफाई कैसे करोगे? ये तीन साल का डॉग है, आज भी एक साल के कुत्ते की तरह बिहेव कर रहा है। ये जितना बड़ा होता जाएगा उतना ही ज़्यादा इसका कॉन्फिडेंस बढ़ता जाएगा।
ये फ़र्क रहता है एक टिमिड टॉर की ब्लड लाइन में उस टाइप की ब्लड लाइन और एक वर्किंग ब्लड लाइन के बीच। आपने rottweiler रखा है, rottweiler एक गार्ड डॉग है, एक वर्किंग डॉग है, कम से कम उस कुत्ते में वैसा करेक्टर तो होना चाहिए ना। करेक्टर ही ना हो जिस ब्रीड, जो ब्रीड जिस चीज़ के लिए बनी है वैसा करेक्टर ही ना हो। अब चलो वर्किंग है, मैं इससे वर्किंग तो कोई नहीं करवा रहा, क्या करवानी है इंडिया में, हम लोग वर्किंग नहीं करवाते हैं, बट करेक्टर तो है ना कम से कम। वो वही करेक्टर जो है ये अपने बच्चों में पास कर रहा है, तो वही चाहिए हमें, और हमें क्या चाहिए। तो कभी भी कोई डॉग परचेज करने से पहले प्रॉपर तरीके से उसकी ब्लड लाइन की स्टडी ज़रूर कर लें, और उसके बाद सबसे बड़ी बात यह है ब्रीडर के बारे में स्टडी ज़रूर कर लें, क्योंकि आपने किसी ब्रीडर से डॉग ख़रीदा है, डॉग की उम्र 10 से 15 साल है, आप एक उस ब्रीडर के साथ 15 साल के रिलेशन में जुड़ गए हैं, और अगर वो रिलेशन शुरुआत से ही हेल्दी तरीके से चलेगा तो वो अच्छे लंबे समय तक चलेगा।
चलो फ्रेडी तो आपने दिखा दिया, दो बार देख लिया हमने, जब नया लॉन्च हुआ था तब भी देखा था। आज इसकी कंडीशन हम देख सकते हैं, पहली बार हमने पूरा नहीं दिखाया था। अब इसके रिजल्ट की बात करते हैं, रिजल्ट भी दिखाते हैं लोगों को कि इसका रिजल्ट कैसा है। चलो चलो भैया, ये तो आपका रिजल्ट आ गया जो सोनू भाई ने पकड़ा आपके। हम अब इसमें बात करते हैं पप्पी डाइट क्या होनी चाहिए और वैक्सीनेशन कितने दिन में होनी चाहिए इसकी।
पपी डाइट देखिए ये डिपेंड करता है कि पपीज़ का जो है वो जो लीटर हुआ है, लीटर की स्ट्रेंथ क्या है, स्ट्रेंथ से मतलब कितने पपीज़ हुए हैं। अब अगर किसी मदर के पास 8-10 पपीज़ हो जाते हैं तो नो डाउट एक टाइम ऐसा आ जाता है कि मदर फीडिंग 10 बच्चों को कम पड़ जाती है। और फिर अगर वही 2-3 बच्चे हों, 4 बच्चे हों, तो मदर फीडिंग प्रॉपर तरीके से होती है, तो थोड़ा सा वो पपी को डाइट अलग से जो देनी होती है वो थोड़ा लेट देनी चाहिए। अब जैसे मेरे पास हुए थे ये 8 पपीज़ हुए थे, अब मेरे पास 6 पपीज़ हैं, तो इसमें क्या है कि अभी इनको मैंने, अब ये 16-17 दिन के हुए हैं, अभी मान लीजिए कल से ही एक तरह से मैंने इनको सेरेलैक टेस्ट कराना स्टार्ट किया है। अब 20 दिन की एज में इनको मैं प्रॉपर तरीके से दिन में 2 बार सेरेलैक देना शुरू करूँगा। फिर 5 दिन तक मैं इनको सेरेलैक का हैबिचुअल कर दूंगा। 25 डेज़ की एज तक ये प्रॉपर तरीके से सेरेलैक लेना स्टार्ट कर देंगे। फिर 25 दिन पे मैं इनको स्टार्टर जो है, मैं एन एन डी की स्टार्टर यूज़ करता हूँ, एन एन डी फूड जो है उसका स्टार्टर मैं इनको देना स्टार्ट कर दूंगा। फिर 25 डेज़ पे सेरेलैक में स्टार्टर मिक्स करके देना स्टार्ट किया, और उसके बाद धीरे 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 सेरेलैक बंद करके प्रॉपर तरीके से इनको मैं स्टार्टर फूड पे ले आऊँगा।
तो भैया इनकी मदर की डाइट क्या होती है जब आप मीटिंग करवा लेते हो, क्या रखते हो?
देखिए मदर को जो डाइट चाहिए होती है, एक तो पपीज़ होने से पहले हाई प्रोटीन डाइट, उसमें फ़ैट रेशो हो बट कम हो, प्रोटीन ज़्यादा हो, फ़ैट रेशो कम हो, और उसके साथ उसको कैल्शियम, विटामिन और अच्छी क्वालिटी का फूड। अगर आप अच्छी क्वालिटी का फूड देते हो, जो टॉप क्वालिटी जैसे एन एन डी हो गया, आर्डन ग्रेन्स हो गया, इस तरह के फूड आप यूज़ करते हो मदर के लिए, तो उससे क्या होता है, सप्लीमेंट्स आपके कम लगते हैं। सस्ता फूड दोगे तो उससे मदर को अलग से कैल्शियम, विटामिन वगैरह अलग से देना पड़ेगा और मीट वगैरह आपको अलग से देना पड़ेगा। अच्छा फूड जो है उसमें सब कुछ इंग्रेडिएंट्स प्रॉपर तरीके से पहले ही मिक्स होते हैं। तो मैं तो हमेशा यही रिकमेंड करता हूँ कि मदर को लिटर होने से पहले आप जो अच्छे से अच्छा फूड अवेलेबल है, अच्छा रिजल्ट पाने के लिए अच्छा फूड दीजिए और मदर की सेहत के हिसाब से लिटर की लिटर का साइज़ के हिसाब से मदर को सप्लीमेंट भी दीजिए। और लिटर होने के बाद, अब जैसे पपीज़ का लिटर हो, हो चुका है मेरे पास, तो जिस दिन मैं पपीज़ का स्टार्टर पपी यूज़ करूँगा उससे एक हफ्ता पहले मदर का भी, मदर को भी वही फूड देना स्टार्ट कर दूंगा। मान लीजिए अभी तो इनकी जो मदर है वो पेडिग्री एक्टिव एडल्ट पे है। अब जैसे 25 दिन पे मैं इनको सेरेलैक, सेरेलैक से हटा के अपना स्टार्टर फूड पे चेंज करूँगा, मैं 20 दिन, जब ये 20 दिन के हो जाएंगे इनकी मदर को मैं पहले वो स्टार्ट करूँगा स्टार्टर, ताकि, क्योंकि फीड के साथ साथ ये मदर फीडिंग भी लेंगे, ताकि मदर फीडिंग में भी उनको वही चीज़ मिले। वो स्टार्टर खाएगी, जिस तरह का वो फूड खाएगी वैसा ही दूध बन के बच्चों को मिलेगा और उसके बाद बच्चे भी वही स्टार्टर खाएंगे तो ग्रोथ और डबल होगी। अभी तो ये 16-17 दिन के बच्चे हैं, अभी मुश्किल से इनकी एक दो दिन पहले आंखें खुली हैं, अभी तो ये चलना भी नहीं सीख रहे। जब इनको स्टार्टर फूड पे मैं लेके आऊँगा तो इनकी ग्रोथ एकदम बूम करेगी। तो उस टाइम जब इनकी ग्रोथ होती है, बूम करेगी, तो इनको उस टाइम अच्छा सपोर्ट सिस्टम साथ में चाहिए। और जिस दिन बच्चे पैदा होते हैं, पैदा होने के 2 दिन बाद ही इनको मल्टीविटामिन ड्रॉप्स तो देनी हर बच्चे को ज़रूरी होती है। तो इनका पहले दूसरे दिन से ही चल रहा है।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो नंबर डिस्क्रिप्शन में गुजराल साहब के मिल जाएंगे। Gujral rottweiler Patiala में लोकेटेड है। आप इनके बच्चों की इंक्वायरी भी इनसे ले सकते हो। अगर फ्रेडी के बारे में और कुछ पूछना है या इनकी मदर की फ़ोटो भी देखनी है वो आप इनको पूछ सकते हो। मैं एक्चुअली इनके कैनल ऑफिस में बैठा हुआ हूँ, तो आप मतलब इनसे सारा कुछ इस बच्चों की डिटेल ले सकते हो। इसके अलावा भी आपके पास कोई और लीटर था ना?
मैं देखिए बहुत कम लीटर लेता हूँ, मैं साल में एक या दो, मैक्सिमम टू मैक्सिमम बहुत ज़्यादा हो जाए तो मैं 3 लीटर से ज़्यादा लीटर लेता नहीं हूँ। इन बच्चों की मदर के बारे में हम बात करना भूल गए हैं भाई। इनकी जो मदर है रॉक्सी ऑफ गुजराल, वो मेरी अपनी ब्रीडिंग की फीमेल है, वो आस्को एलेंटोनियस की डॉटर है वो। और उसकी पीछे जो 6 जनरेशन्स हैं वो टोटली मेरी अपनी ब्रीडिंग की फीमेल्स हैं। क्योंकि मेरी एक थ्योरी है जी, मैं लाइफ में फ़ीमेल कभी बाहर से नहीं खरीदता, मैं हमेशा अपनी ब्लड लाइन की फीमेल्स ही रिटेन करता हूँ। उनको अपने हर साल नया मेल तो आना ही आना है। मेरे पास नहीं आया, मेरे बहुत से फ्रेंड्स हैं जो नए मेल मंगवाते रहते हैं, बाहर से इंपोर्ट करते रहते हैं। जिस डॉग की ब्लड लाइन मेरी फीमेल्स को सूटेबल लगती है मैं वो डॉग यूज़ कर लेता हूँ, बट फीमेल मैं कभी बाहर से नहीं खरीदता, हमेशा अपनी ब्रीडिंग की फीमेल ही मैं रिटेन करता हूँ। अब इनकी मदर है वो आस्को की डॉटर है, उसके पीछे 6 फीमेल्स जो लगी हुई हैं वो सारी मेरी अपनी ब्रीडिंग की हैं। मेरे को पता है कम से कम कि मैं ब्रीडिंग में क्या कर रहा हूँ, अंधों की तरह ये नहीं है कि कोई भी नया डॉग आया उस पर कोई भी फीमेल पे नया डॉग आया चलो जी यूज़ करो और रिज़ल्ट लो, ऐसे रिज़ल्ट निकलते ही नहीं है। अब जो अच्छे कैनल्स हैं उनका रिज़ल्ट हमेशा कंसिस्टेंट एक जैसा क्यों रहता है, उसका रीज़न ये होता है क्योंकि वो अपनी फीमेल्स पे बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट करते हैं। आम ब्रीडर्स जो हैं, अब मैं किसी को बुरा तो नहीं बोल रहा, बट जो नॉर्मल ब्रीडर्स हैं जो अच्छे लेवल पे काम नहीं कर रहे हैं, उनको तो ये होता है जी अपने पास एक फ़ीमेल है, जो भी मार्केट में जिस तरह का भी मेल आया, नए मेल को कैश करने के नाम पे वो किसी भी मेल को यूज़ कर लेते हैं। उनका मतलब तो सिर्फ ये होता है कि पपी बिकने चाहिए, बट रिज़ल्ट उनका कुछ भी नहीं निकलता। अगर आप प्रॉपर पेडिग्री की फीमेल आपके पास होगी, अच्छी ब्लड लाइन की, आपको पता है इसकी ब्लड लाइन क्या है, पीछे कितनी जनरेशन आपको पता है, तो उस हिसाब से आप मेल चूज़ करके अगर ब्रीडिंग करेंगे तो हर लीटर में आपको रिजल्ट मिलेगा। अच्छे कैनल्स तभी अच्छे बने हैं क्योंकि उन्होंने उस तरीके से प्रॉपर ब्लड लाइन के हिसाब से ब्रीडिंग करी है।
चलो गुजराल जी, थैंक यू, आपने इतना समय दिया हमें, इसके लिए बहुत बहुत थैंक्स। और दोस्तों आप शेयर कर सकते हो वीडियो और सब्सक्राइब कर सकते हो चैनल को, ताकि हमें ऐसी सपोर्ट मिलती रहे आपकी, जैसी आपने पिछले डेढ़ साल में बना के रखी है। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं किसी और वीडियो में। Over and out.